मेरा नाम तो डिम्पल है, मैं क्रिएटिविटी से भरी, डांस और ड्रामा से जुड़ी मेरी family readies. Hello my dear people, welcome back to your channel and my channel Dimple Diaries. Dimple तहे दिल से आप सबका स्वागत करती है। तो ये YouTube channel create करने के बाद कहीं ना कहीं मुझे भी रियलाइज हुआ और पता चला कि जब मैं आप सबके साथ अपने ideologies, views, thoughts, opinions, point of view, perspective, ये सब कुछ शेयर करती हूँ ना, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और ऐसा फील होता है कि लाइक क्यों शेयर ना करे, क्योंकि जब बहुत सारे आइडियाज़ इकट्ठे हो जाते हैं तो एक ऐसा मास्टरमाइंड, ऐसा मास्टरपीस आइडिया क्रिएट होता है जिससे न जाने कितने लोगों का भला हो सकता है। सो आइडिया बनाते जाना चाहिए, उसे शेयर करते जाना चाहिए और दूसरों का आइडिया लेके उसमें थोड़ी अपनी खुद की क्रिएटिविटी डाल के उसको इम्प्लीमेंट करके कुछ ना कुछ अच्छा भी करना चाहिए। तो फिर आज के इंट्रो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए डिम्पल का जो one of the most favourite और मेरा सबसे दिल से कनेक्टेड वाला सीरीज है ओपन माइंड टॉक सीरीज, उसको शुरू करते हैं। तो मेरे लिए मेरे आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है Youth Festival. आपने सही सुना, इट्स Youth Festival. हो सकता है कि आप में से बहुत सारे लोगों को Youth Festival के बारे में इतना आइडिया ना हो और ऐसा भी हो सकता है कि जैसे डिम्पल को इंतजार रहता है कि कब सर्दी का मौसम आएगा, Youth Festival संग लाएगा, खुशियों की बहार छाएगा, आर्टिस्ट को आर्ट दिखाने का मौका मिलेगा। मैं तो बहुत एक्साइटेड रहती हूँ और ऐसे हो सकता है मेरे जैसे और भी मेरे सारे आर्टिस्ट लोग, मुझसे सीनियर्स, मुझसे जूनियर्स एक्साइटेड रहते हो Youth Festival के लिए। So let's talk about Youth Festival today. तो आइए डिम्पल के संग मिलके डिम्पल की कहानी को डिम्पल के ज़बानी वाली स्टोरी सुनते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको मेरी जर्नी बताती हूँ कि Youth Festival से मेरा कनेक्शन कैसा हुआ। तो 2017 का टाइम था तब, तब हम सारे थोड़े छोटे-छोटे हुए करते थे, इतना आइडिया नहीं था, इतना वेरिएशंस नहीं देखे थे, इतना एक्सपैंड भी नहीं हुए थे हम लोग, और हमारा माइंड जो था वो एक लिमिटेड स्पेस में था, वो इतना एक्सप्लोर नहीं किया था। तब ना हमारे जो टीचर्स थे हमको बताए कि जैसे कि we are entering into a adolescent phase, teen age में बहुत कुछ चेंजेस होते भी हैं, लेकिन टीन एज अपने साथ अपॉर्चुनिटीज का भंडार लेके आता है and that's no doubt in that. So उस टाइम पे जब टीन एज स्टार्ट हो जाता है, like we are 13-14 years, तब हम यूथ बन जाते हैं एंड Youth Festival में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल भी हो सकते हैं। तो उस टाइम पे भी कुछ ऐसा ही चल रहा था तो जैसे कि मैंने मेंशन किया था, उस टाइम पे ना दिमाग इतना मेच्योर नहीं हुआ था, हम लोग छोटे छोटे थे। तो सोचिए कि अगर हमको कोई बोलता है कि फेस्टिवल में जाओगे तुम लोग तो सबसे पहली चीज दिमाग में क्या आएगी? वो है फेस्टिवल अर्थात त्योहार और उत्सव। एंड त्योहार और उत्सव का तो एम ही यही था कि हम लोग नए कपड़े पहनेंगे, एक्सप्लोर करेंगे, मेले लगेंगे, मस्ती करेंगे, डांस देखेंगे, अच्छा खाना मिलेगा, सब कुछ बहुत ही फन एंड एक्साइटिंग होगा। लेकिन ये तो सिर्फ वहाँ जाके पता चला कि हमने जो डेफिनेशन सोचा था और असल में जो चीज हमने देखा, that was really unimaginable. मतलब हेल एंड हेवन का डिफरेंस आ गया था। तो उस टाइम पे मतलब बोला जाता है कि जो हमारा डिस्ट्रिक्ट लेवल होता है वो स्टेडियम्स में कंडक्ट होता है, जो कि हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में अवेलेबल होते हैं। अब जैसे कि हमारा गंजाम डिस्ट्रिक्ट में बरहमपुर स्टेडियम सबसे बड़ा है तो उसमें कंडक्ट हो जाता है। वैसे ही स्टेट लेवल होता है, वो कोई ना कोई डिस्ट्रिक्ट कंडक्ट करता है स्टेट का। उसके बाद नेशनल लेवल जो कि एक स्टेट कंडक्ट करता है। तो वे बाय वे प्रोसीजर है उस सब का। मुझे आज भी अच्छे से याद है, मैंने उस टाइम पे as a Bharatanatyam and as a Kuchipudi participant participate किया था। और मेरा फर्स्ट भरतनाट्यम का आइटम था Bhu Shambhu, which was in the ragam Revathi and talam Adi. And मेरा जो सेकंड आइटम था कुचिपुड़ी में, that was Durga Tarangam in the ragam Shanmukhapriya and talam Adi. तो लाइक इतने सारे कंटेस्टेंट हुआ करते थे, वो कंटेस्टेंट से कुछ मेरे दोस्त ही थे, तो हम लोगों के बीच में वो फन तो था पार्टिसिपेट करने का, कहीं ना कहीं कंपटीशन भी था। और ऐसे ही हँसते गाते मुस्कुराते खिलखिलाते एक साथ तैयार होते, मिलके खाना खाते, गप्पे मारते हम लोग तैयार हो गए, परफॉर्मेंस भी दे दिया और रिजल्ट का दिन आया। फिर आया रिजल्ट्स की बारी। <laughs> तो मैनेजमेंट और डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स एसोसिएशन का ऐसा लाइक रूल है और Youth Festival का भी एक क्राइटेरियन है कि if and only if you secure the first position in the competition held at district level, तभी जाके आप स्टेट लेवल के लिए सिलेक्ट हो पाएँगे। और ऐसे ही अगर लक साथ दिया और मेहनत अच्छी होगी तो अगर स्टेट लेवल में भी फर्स्ट पोजीशन आ गया तो आप अपने स्टेट को नेशनल्स में रिप्रेजेंट कर पाएँगे। है ना ये कितनी अच्छी वाली बात। तो डिस्ट्रिक्ट लेवल में सिलेक्शन हो गया था हमारा, स्टेट लेवल गए और जैसे कि बोला जाता है स्टेट लेवल में उड़ीसा में पूरे के पूरे थर्टी डिस्ट्रिक्ट से आए थे। और Youth Festival का एक ये खास बात है, वहाँ पे डांसेस में क्लासिकल डांसेस मिल जाएँगे, जैसे कि ओडिसी हो, भरतनाट्यम हो, मणिपुरी हो, कथक हो, कुचिपुड़ी हो, और भी बहुत सारे क्लासिकल डांसेस हैं। डिपेंडेंस ऑन द एरिया कि कहाँ पे कंडक्ट हो रहा है। और वहाँ पे फोक डांसेस भी होते हैं, फोक सॉन्ग्स होते हैं, उसके साथ साथ हिंदुस्तानी वोकल, कर्नाटकी vocal, elocution competition, one act play, drama, ये सब होता है। So it's a very grand gala and majestic opportunity for all the artist out there.
ऐसे ही 2018 आया। 2018 में भी पार्टिसिपेट किया था। जो 2017 वाला स्टेट लेवल था ना, वो देवगढ़ में हुआ। 2018 में भी पार्टिसिपेट किया, वो वाला जाजपुर में हुआ और जो 2019 में पार्टिसिपेट किया था, वो वाला भद्रक में हुआ था। लाइक like, हमेशा एक्सपीरियंस तो सेम ही था, लेकिन जो वाइब थी, जो खुशी थी पार्टिसिपेट करने की, जो प्राइड था आर्ट को रिप्रेजेंट करने की, आर्ट फॉर्म का होल्डर होने की, so that was at a higher level. उसको तो सिर्फ वही एक्सपीरियंस कर सकता है जो कि इंडीड अ आर्टिस्ट है। सो, ऐसे ही मेरा जर्नी चलता रहा चलता रहा। अनफॉर्चुनेटली 2020 में कोविड के कारण नहीं हो पाया और 2021 में पता नहीं कौन से कन्वीनियंस के कारण नहीं हो पाया, लेकिन इस बार डिम्पल बहुत ही खुश है कि फाइनली 2022 में होने वाला है एंड बहुत ही एक्साइटेड हूँ मैं, बहुत ही खुश हूँ। और जितने भी सारे लोग हैं जो मुझको as a mentor, as a guide देखते हैं, तो मैं आप सबको रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप भी खुद को दिल से एक आर्टिस्ट मानते हैं, आपके पास वेंकटेश्वरा का दिया हुआ प्रीशियस ब्लेसिंग्स के रूप में आर्ट है, आर्ट फॉर्म है, चाहे वे कुछ भी हो, डांसिंग हो, सिंगिंग हो, वोकेबुलरी स्किल्स हो, कम्युनिकेशन स्किल्स हो, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट स्किल्स हो, कुछ भी हो, एक बार जाके पार्टिसिपेट करने तो बनता है, क्योंकि वो नज़ारा अलग होता है, वो माहौल अलग होता है, वो वाइब ही पूरा डिफरेंट होता है। बट I wish इस बार Youth Festival में कोई भी पार्शलिटी ना हो, कोई भी करप्शन ना हो, चाहे जो कुछ भी होता हो। एक सबसे फेवरेट चीज़ है मैं जो डेफिनेटली आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। Youth Festival में जाने का मेरा अल्टीमेट जो गोल होता है, जो मोटिव होता है, ये यही होता है कि मैं वहाँ पे जाऊँ, मेरे जैसे बहुत सारे अरमान ख्वाब बांधे हुए जो आर्टिस्ट आते हैं उनके साथ मिलूं, उनके साथ कांटेक्ट बढ़ाऊं, उनका आर्ट फॉर्म देखूं, आर्ट के बारे में और भी बहुत कुछ जानूं। अब बताया ना, जब हम स्टेज के सामने बैठते हैं ना तो इतना सारा प्रदर्शन होता है और जब बैठ के देखते हैं तो अंदर ही अंदर अपने कल्चर, अपने ट्रेडिशन, अपने कस्टम्स और अपने हेरिटेज के लिए बहुत ही गर्व अनुभव होता है। तो I will be awaiting for you, my dear Youth Festival 2022. जल्दी से आना।